गूगल एडवर्ड्स के थ्रू वीडियो प्रमोशंस का क्या कॉस्ट आता है, कितना बजट आपको स्पेंड करना चाहिए, और ये सारी जानकारी आपको आज की इस वीडियो में मिलने वाली है। तो अगर आप अपनी वीडियो को गूगल एडवर्ड्स पे प्रमोट करना चाहते हैं, प्रमोट करने जा रहे हैं, बट कभी भी आपने प्रमोट नहीं किया है, तो ये वीडियो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। ये वीडियो आपको जरूर देखनी चाहिए क्योंकि कुछ ऐसी बेसिक्स नॉलेज आपको मैं आज की इस वीडियो में देने वाला हूँ जो आपको आगे बहुत ज्यादा काम आने वाली है अगर आप गूगल एडवर्ड्स पे अपनी यूट्यूब की वीडियो को प्रमोट कर रहे हैं, अपनी यूट्यूब के चैनल को प्रमोट कर रहे हैं। तो चलते हैं वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, बहुत सारे ऐसे लोगों के मैसेजेस मुझे इंस्टाग्राम पे मिला था, बहुत सारे लोगों ने कमेंट भी किया था इस चीज को कि सर मैं फर्स्ट टाइम अपनी वीडियो को प्रमोट करने जा रहा हूँ गूगल एडवर्ड्स पे, अगर मैं प्रमोट करता हूँ तो मुझे कितना पैसा खर्च करना पड़ेगा, मेरा कितना पैसा खर्च हो जाएगा गूगल एडवर्ड्स पे। तो ये जो वीडियो है इसी टॉपिक पे है। तो जब गूगल एडवर्ड्स आपकी वीडियो को प्रमोट करता है तो उसके बदले में आपसे पैसा लेता है। अब वो कितनी सीपीवी कॉस्ट होती है, कितना बजट स्पेंड होता है, कितना हमें स्पेंड करना चाहिए। अब जैसे गूगल एडवर्ड्स पे अगर हम बजट की बात करें तो सबसे पहला जो मिनिमम अमाउंट गूगल एडवर्ड्स में आप ऐड कर सकते हो वो 500 है, यानी 500 रुपए से कम आप ऐड नहीं कर सकते हो एक बार में। यानी अगर आपको कोई भी कैंपेन बनाना है या कोई एड रन करना है, यानी 500 रुपए गूगल एडवर्ड्स में डालने पड़ेंगे। अब 500 रुपए आपने डाल दिया। अब बात करते हैं कि कितना पैसा लग सकता है, कितना खर्चा आ सकता है। देखो खर्चा कितना आ सकता है, पैसा कितना लगेगा, ये डिपेंड करता है आपके डिजायर पे, आपके गोल पे कि आपको अचीव क्या करना है। अब फॉर एग्जाम्पल मान लो आपको 1 लाख व्यूज चाहिए, तो 1 लाख व्यूज पाने के लिए उसका एक डिफाइंड बजट आपको लगाना पड़ेगा, ठीक है। अब आपको 2 लाख व्यूज चाहिए तो उसके लिए एक बजट आपको लगाना पड़ेगा। अब एक आसान भाषा में अगर हम समझे, फॉर एग्जांपल अगर किसी व्यूज को लाने के लिए गूगल एडवर्ड्स 10 पैसे कॉस्ट कर रहा है, यानी 10 पैसे में एक व्यूज आपको आ रहा है। अगर आप 1 लाख व्यूज ला रहे हैं और 10 पैसे के हिसाब से देखा जाए तो 10,000 रुपए आपके खर्च हो जाएंगे। तो ये होता है कैलकुलेशन सिंपली कि 10,000 रुपए आपको खर्च करने पड़ेंगे 1 लाख व्यूज के लिए। बट इसमें भी एक चीज है, जो भी व्यूज की जो कॉस्ट आती है, सीपीवी कॉस्ट जो आती है, ये डिपेंड करता है, ये वैरी करता है कैटेगरी टू कैटेगरी, कैंपेन के ऑब्जेक्टिव टू ऑब्जेक्टिव। कैंपेन के बहुत सारे ऑब्जेक्टिव भी हैं। अब जैसे इसकी पैड है तो इसकी कॉस्ट कुछ और अलग आती है, डिस्कवरी एड है तो इसकी कॉस्ट कुछ और आती है, बम्पर एड है तो इसकी कॉस्ट कुछ और आती है। बट जो यूट्यूबर्स के लिए जो सबसे फेमस एड्स का जो ऑब्जेक्टिव है वो है स्किप एड और एक है डिस्कवरी एड। डिस्कवरी एड अभी उसका नेम चेंज हो गया, वो इन स्ट्रीम एड हो गया है। तो अगर हम बात करें डिस्कवरी एड्स का, तो अगर आपका कोई म्यूजिक है, फॉर एग्जांपल अगर आपको कोई म्यूजिक प्रमोट करना है तो म्यूजिक प्रमोशंस के लिए 10 पैसे से लेके 60 पैसे तक की कॉस्ट आती है। अब ये डिपेंड करता है कि आप किस कंट्री में ऐड दिखा रहे हो, क्या ऑडियंस टारगेट किए हो, तो ये इस पे डिपेंड करता है। कुछ ऐसे इंटरटेनमेंट के कंटेंट हैं, कंटेंट बहुत अच्छा है, क्वालिटी कंटेंट की बहुत अच्छी है, तो 5 पैसे में भी व्यूज आ जाता है, 3 पैसे में भी व्यूज आ जाता है। तो ये चीजें आपको इस तरह से कैलकुलेट करना पड़ेगा कि एक व्यूज़ अगर पाँच पैसे में आ रहा है तो एक लाख व्यूज़ के लिए मुझे कितना देना पड़ेगा। तो पहले आपको अपना ऑब्जेक्टिव डिफाइन करना पड़ेगा, आपको अपना गोल सेट करना पड़ेगा कि भाई मुझे एक लाख व्यूज़ चाहिए तो भाई इतना परसेंट आपको इतना पैसा लगाना ही लगाना पड़ेगा। अगर दस पैसे पकड़ के चल रहे हो, पाँच पैसे पकड़ के चल रहे हो तो इस हिसाब से। और इसमें अट्ठारह परसेंट जी एस टी भी लगता है, गूगल एडवर्ड्स अट्ठारह परसेंट जी एस टी भी ऐड करता है। तो मेरा सजेशन ये है, अगर आप अपनी कोई भी वीडियो प्रमोट करना चाहते हो, क्वालिटी कंटेंट बनाओ, कंटेंट वही प्रमोट करो जिस पे क्वालिटी हो, तो उसको अगर आप प्रमोट करोगे तो वो थोड़ा सा सस्ता भी पड़ेगा आपको।
सो गाइस, उम्मीद है वीडियो अच्छी लगी होगी, हेल्पफुल होगी। तो प्लीज़ एक बार चैनल को सब्सक्राइब कर देना और जो बेल आइकन है उसको प्रेस कर देना ताकि नेक्स्ट वीडियो जैसे अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल जाए। Thank you so much for watching my video.